Hello everyone, welcome to PlusMinus. तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक वाइज सीरीज को और आज हम पढ़ने वाले हैं एक new chapter and that is database management system, जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे हम बात करें टीजीटी या फिर पीजीटी कंप्यूटर साइंस, कोई भी एग्जाम हो, उन सभी एग्जाम में डीबीएमएस में तो क्वेश्चन आता ही आता है। तो यहाँ पे दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक होता है बिल्कुल थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन और एक होता है practical based question. Theory based question में आपके जर्नल क्वेश्चन होते हैं, लाइक कि Database Management System है क्या, उसमें कौन-कौन से यूजर्स पार्टिसिपेट करते हैं। Then इसके बाद एसक्यूएल कमांड से क्वेश्चन आते हैं, डीडीएल, डीएमएल, एसक्यूएल क्वेरीज से क्वेश्चन आते हैं। प्रैक्टिकल क्वेश्चन के अंदर हमें कई बार ई, ई, ई आर डायग्राम पर बेस्ड क्वेश्चन मिलते हैं या फिर फंक्शनल डिपेंडेंसी पे बेस्ड क्वेश्चन मिलते हैं, कैंडिडेट की निकालने के लिए आती है, तो वो वाले प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी मिलते हैं। तो दोनों टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं। अगर आपको क्लास पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ इसे शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। तो database management system is the chapter. तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखते हैं। हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं जिसमें से मैक्सिमम चांसेस है कि इन्हीं टाइप के क्वेश्चन आपको आगे अपकमिंग एग्जाम में दिखने वाले हैं। तो ये पार्ट वन है, इसके बाद हम पार्ट टू भी लेके आएंगे। जितने भी क्वेश्चंस मुझे मिल रहे हैं मैं सारे कवर कर रही हूँ प्रीवियस ईयर में। First is the values of the attributes in a database describes a particular dash. तो यहाँ पे पहले हमें समझना पड़ेगा डेटाबेस का मतलब क्या है। तो डेटाबेस का मतलब क्या होता है, collection of inter related data को ही हम बोलते हैं डेटाबेस। और डेटाबेस का मेन काम होता है कि जो भी हमारे पास रिलेटेड डेटा है उसे हम कैसे रिट्रीव कर सकते हैं, बाद में कैसे उसके अंदर अपडेशन कर सकते हैं, उसे अच्छे से मॉडिफाई कर सकते हैं या फिर एफिशिएंटली कैसे उसे यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, तो डेटाबेस को मैनेज करने के लिए हमारे पास Database Management System नाम का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रहता है जिसकी हेल्प से हम उसे मैनेज करते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारी टर्म्स हम डिस्कस करेंगे, लाइक व्यू क्या होता है, स्कीमा क्या होता है, सब स्कीमा क्या होता है। फिलहाल के लिए यहाँ बोला है the values of the attribute in a database describe a particular. अब देखो ध्यान से यहाँ पे हमें एक चीज समझनी है कि वैल्यूज ऑफ एट्रीब्यूट्स का मतलब क्या है। डेटाबेस के अंदर हम किसके बारे में इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं। तो डेटाबेस के अंदर जो इंफॉर्मेशन हम स्टोर करते हैं वो या तो होती है किसी पर्सन की, या तो किसी प्लेस की, या फिर किसी थिंग की। तो मतलब जो हमारी इंफॉर्मेशन है वो किसी पर्सन की हो सकती है, अ पर्सन, प्लेस और थिंग, इन तीनों से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन को हम डेटाबेस के अंदर स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, और इसी को हम बोलते हैं रियल लाइफ के अंदर एंटिटी। क्या बोलते हैं? एंटिटी।
किसी पर्सन, किसी प्लेस या किसी थिंग को हम क्या बोलते हैं, एंटिटी बोलते हैं, और इन्हीं के बारे में इंफॉर्मेशन को हम रिकॉर्ड करते हैं अपने डेटाबेस में। अब जो भी एट्रीब्यूट्स होते हैं वो उनका मतलब क्या होता है, जो हमारी एंटिटी है, जो हमारी एंटिटी है उसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकते हैं, उसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर प्रॉपर्टीज हो सकती है, वो उसके एट्रीब्यूट बन जाते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर प्रॉपर्टीज। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट की, तो स्टूडेंट एक पर्सन है, ठीक है। स्टूडेंट क्या है, एक पर्सन है, एक एंटिटी है जो रियल लाइफ में हमें दिखता है, स्टूडेंट है वो, ठीक है, एक एंटिटी है जिसकी एक एग्जिस्टेंस है। अब अगर मुझे स्टूडेंट के बारे में कुछ स्टोर करना है डेटाबेस के अंदर, तो स्टूडेंट तो मेरी एंटिटी है जिसके बारे में मैं स्टोर करना चाहती हूँ। अब स्टूडेंट के पास डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती है, जैसे कि मान लेते हैं स्टूडेंट का अपना एक नेम होगा, स्टूडेंट का अपना एक रोल नंबर होगा, स्टूडेंट के कुछ मार्क्स भी होंगे, इसके अलावा स्टूडेंट के फादर्स नेम, मदर्स नेम, तो ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो स्टूडेंट से रिलेटेड है। तो यहाँ पे बोला गया है कि एट्रीब्यूट, देखो किसी एंटिटी की प्रॉपर्टी को ही हम उसके एट्रीब्यूट कहते हैं। तो एक स्टूडेंट जो एंटिटी है उसका नाम उसकी एक एट्रीब्यूट है, उसका रोल नंबर उसका एक एट्रीब्यूट है, उसके मार्क्स उसके एट्रीब्यूट है। तो इन सब की वैल्यू हम स्टोर करते हैं डेटाबेस के अंदर, और ये एक्चुअली में किसको डिस्क्राइब कर रहे होते हैं, ये हमारी एंटिटी को ही तो डिस्क्राइब कर रहे हैं। जैसे मान लो अगर मैंने एक एंट्री करी अपने डेटाबेस के अंदर, मैंने लिखा श्याम 011 रोल नंबर है, मार्क्स इसके आए हैं 58, मैथ्स के अंदर मान लेते हैं मैथ्स के मार्क्स है ये, और साइंस के मार्क्स मान लेते हैं 47 और इंग्लिश के मार्क्स मान लेते हैं 39। तो यहाँ पे श्याम 011 58 47 39 ये सब क्या है, ये सब एट्रीब्यूट है एक स्टूडेंट के, एक स्टूडेंट एंटिटी है उस सब के ये एट्रीब्यूट है। तो इसका मतलब जो भी एट्रीब्यूट की वैल्यू होती है वो डेटाबेस के अंदर किसी एंटिटी को ही दर्शा रहा होता है। तो option number A is absolutely correct. मैंने यहाँ पे पहले क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा एक बेसिक आइडिया दे दिया किस तरीके से हमें आगे इन टर्म्स को समझना है। अब आगे जाके हम टपल भी पढ़ेंगे, फील्ड क्या होता है, व्यू क्या होता है, स्कीमा क्या होता है, इन सबको भी डिस्कस करेंगे। तो जिस अकॉर्डिंग क्वेश्चन आएगा उस अकॉर्डिंग हम उन कंसेप्ट को रिवाइज करते चलेंगे। I hope आपको इस सीरीज से इतनी हेल्प मिल रही होगी कि आप कंसेप्ट रिवाइज भी कर रहे हैं और जो क्वेश्चन आ रहा है उस टाइप के क्वेश्चन को भी देख पा रहे होंगे। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। सेकेंड क्वेश्चन क्या है, dash is used for management, maintenance and retrieval of the data stored in database. अब हमने क्या किया, डेटाबेस को तो हमने बना दिया, मतलब हमने अलग-अलग एंटिटीज की इंफॉर्मेशन को स्टोर कर दिया डेटाबेस के अंदर।
लेकिन अब उस इंफॉर्मेशन को अगर मुझे मैनेज करना है, उसमें कुछ अपडेशन करना है, कुछ डिलीशन करना है या कुछ नया क्रिएशन करना है, तो कैसे करेंगे? तो उसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट पड़ती है, that is database management software या सिस्टम बोल सकते हो। ये बेसिकली एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से आप अपने डेटाबेस को इजीली मैनेज कर सकते हो। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। अगर हम बात करें एग्जाम्पल्स की तो आपने जरूर देखा होगा माई एसक्यूएल एक बहुत ही पॉपुलर डीबीएमएस का एग्जाम्पल है। इसके अलावा ओरेकल, ठीक है, इसके अलावा और भी है, जैसे हम एम एस एक्सेस की बात करते हैं, वहां पे भी हम डेटाबेस की ही बात कर रहे होते हैं। तो ये सब वो सॉफ्टवेयर हैं जिनकी हेल्प से हम डेटाबेस को मैनेज कर सकते हैं। तो अगर आपसे कोई क्वेश्चन में पूछता है कि क्या-क्या रोल हो सकते हैं डीबीएमएस के, तो देखो डीबीएमएस बेसिकली एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है हमें, प्रोवाइड्स अ इंटरफेस। जैसे कि अगर हम बात करें माई एसक्यूएल की, तो यहाँ पे तो आपको कमांड लाइन इंटरफेस मिलता है, लेकिन ओरेकल के अंदर आपको थोड़ा सा ग्राफिकल यूजर इंटरफेस देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको आइकन्स, बटन्स दिखाई देते हैं, तो थोड़ा सा इंटरेक्टिव होता है ओरेकल पे काम करना। तो इट प्रोवाइड्स अ इंटरफेस, ठीक है, to perform various operation, to perform various operations. तो डीबीएमएस आपको वो इंटरफेस दे रहा है जिसके थ्रू आप अपने डेटा में चेंजेस कर सकते हो, ऑपरेशंस अलग-अलग परफॉर्म कर सकते हो, ताकि आपका डेटा अच्छे तरीके से मैनेज हो सके। कौन-कौन से ऑपरेशंस कर सकते हो, जैसे कि हम क्रिएशन कर सकते हैं, मान लो आपको डेटा नया क्रिएट करना है तो क्रिएशन कर सकते हो। इसके अलावा आप अगर चाहते हो तो डेटा को स्टोर कर सकते हो। इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, मतलब मॉडिफाई भी कर सकते हैं। मान लो किसी स्टूडेंट के जो मार्क्स हैं वो अपडेट हो गए हैं, या फिर किसी स्टूडेंट ने अपना फ़ोन नंबर अपडेट करा है, तो हम उसे अपडेट भी कर सकते हैं अपने डेटाबेस के अंदर जाके। तो ये सारे क्या है हमारे फंक्शंस है, फीचर्स है बेसिकली। क्रिएशन करना, स्टोरिंग करना, अपडेशन करना, मॉडिफिकेशन करना, ठीक है, मॉडिफाई करना। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पर मैंने क्यों ऑप्शन नंबर डी टिक किया है, because क्या बोला है, डेटाबेस के अंदर जो डेटा है उसे मैनेज करना है, मेंटेन करना है और रिट्रीवल भी करना है। और रिट्रीवल करने के लिए हम यूज करते हैं एसक्यूएल क्वेरीज का। एसक्यूएल क्वेरीज का इस्तेमाल करते हैं और हम क्वेरीज के थ्रू अपने डेटा को वहां से निकाल लेते हैं और सामने स्क्रीन पर डिस्प्ले करवाते हैं। आगे बढ़ते हैं। Next is match the building blocks in entity Relationship diagram. तो यहाँ पे ईआर डायग्राम पे बेस्ड क्वेश्चन है। आपके सामने एक मैचिंग है जिसमें लेफ्ट हैंड साइड में कुछ सिंबल्स हैं और राइट हैंड साइड में आपको रिलेट करना है कि कौन सा सिंबल किसे रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बहुत ही आसान है। ईआर डायग्राम से हमेशा क्वेश्चन बनता है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है ईआर डायग्राम हमारे लिए। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कि ईआर डायग्राम होता क्या है। तो एक दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रही हूँ इसके बारे में, जरूर से नोट कर लेना। देखो ईआर डायग्राम जो होता है हमारा, वो बेसिकली किसी भी डेटाबेस के कंसेप्चुअल या फिर लॉजिकल डिजाइन को एक्सप्लेन करने में हमारी हेल्प करता है। पूछते हैं ये कि ईआर डायग्राम जो है वो बेसिकली किस चीज के लिए रिप्रेजेंट किया जाता है, तो ये हमारे डेटाबेस का कंसेप्चुअल या फिर लॉजिकल डिजाइन बताता है। कंसेप्चुअल या फिर लॉजिकल डिजाइन एक्सप्लेन करता है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा ईआर डायग्राम है वो कोई प्रैक्टिकल मॉडल नहीं है। That is not a practical model. इसका प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन पॉसिबल भी नहीं है, बस ये कंसेप्चुअल और लॉजिकल मॉडल है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन और आता है, जो ईआर डायग्राम होता है वो कौन सी अप्रोच फॉलो करता है। तो ईआर डायग्राम हमेशा टॉप टू बॉटम अप्रोच को फॉलो करता है, टॉप टू बॉटम अप्रोच को फॉलो करता है और इसी अकॉर्डिंग हम ईआर डायग्राम को बनाना शुरू करते हैं। ये आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा ये बेसिकली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है हमारे डेटाबेस को रिप्रेजेंट करने के, मतलब हम अलग-अलग सिंबल्स का इस्तेमाल करते हैं अलग-अलग टर्म्स को दिखाने के लिए जो हमारे डेटाबेस के अंदर यूज होने वाली है। तो यहाँ पे सिंबल्स होते हैं बेसिकली। अब यहाँ देखो क्या है, सबसे पहले हमारे पास क्या है, एक ओवल है। तो ओवल का इस्तेमाल हम करते हैं किस लिए, ओवल का इस्तेमाल हम करते हैं एट्रीब्यूट्स को दिखाने के लिए। फिर हमारे पास क्या है, रेक्टेंगल है। रेक्टेंगल का इस्तेमाल हम करते हैं एंटिटी को दिखाने के लिए। इसे ओवल ना बोल के आप एलिप्स भी कह सकते हो। इसके बाद यहाँ पे आपको डायमंड दिख रहा है। डायमंड शेप बेसिकली हमारे जो रिलेशनशिप है उसे दिखाती है। और जो डबल आपको रेक्टेंगल दिख रहा है, डबल रेक्टेंगल, ये रिप्रेजेंट करता है वीक एंटिटी को। किसे? वीक एंटिटी को। वीक एंटिटी का मतलब क्या होता है, एक ऐसी एंटिटी जिसके पास अपने की एट्रीब्यूट नहीं है, मतलब अपना कोई भी प्राइमरी की नहीं है जो उसे यूनिकली आइडेंटिफाई कर सके। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो ए है बिल्कुल ठीक है। फर्स्ट का हमने बी लगाया है, सेकंड का सी, थर्ड का डी लगाया है और फोर्थ का हमने ए लगाया है। तो आई होप आपको यहाँ पे समझ में आया होगा। यहाँ पे देखो एंटिटीज जो होती है उसमें जैसे मान लेते हैं, अगर मैं एग्जांपल दूं, जैसे यहाँ पे स्टूडेंट एक एंटिटी है, हमने पढ़ा था अभी कि स्टूडेंट एक एंटिटी है जिसके बारे में हम इंफॉर्मेशन स्टोर करना चाहते हैं। तो स्टूडेंट को दिखाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया इस वाले सिंबल का, दैट इज रेक्टेंगल सिंबल। अब स्टूडेंट के अलग-अलग एट्रीब्यूट हो सकते हैं, तो एट्रीब्यूट को हम रिप्रेजेंट करते हैं एलिप्स या फिर ओवल के अंदर। तो बस उसी अकॉर्डिंग हमें सिंबल्स बनाने हैं, इस अकॉर्डिंग आपका बनता है यह डायग्राम। जस्ट अ मिनट, ठीक है, और यहाँ पर इस तरीके से, एक मिनट, तो मान लेते हैं ये हमारे पास क्या है, रोल नंबर है। इसके बाद मान लेते हैं स्टूडेंट का नाम भी होगा और फिर मान लेते हैं स्टूडेंट की एज होगी, ठीक है, एज भी होगी। जस्ट अ मिनट। हम्म, अब रोल नंबर के नीचे आपको एक ऐसे लाइन मिलेगी, क्योंकि रोल नंबर एक वो एट्रीब्यूट है जो किसी भी स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकता है। जैसे मान लो आपके क्लास में अगर 60 स्टूडेंट्स हैं तो 60 स्टूडेंट्स का हर बच्चे का रोल नंबर अलग-अलग होगा। इट मे बी पॉसिबल कि दो बच्चों की एज सेम हो सकती है, दो बच्चों का नाम सेम हो सकता है, लेकिन रोल नंबर तो अलग ही होगा। तो रोल नंबर एक वो एट्रीब्यूट है जिसकी हेल्प से मैं किसी भी स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकती हूँ। दो स्टूडेंट के नाम मान लो अगर अमन है तो अमन 012, अमन 004, दोनों के रोल नंबर अलग है, दोनों को यूनिकली आइडेंटिफाई करा जा सकता है। इसका मतलब कि स्टूडेंट यहाँ पर जो एंटिटी मैंने बनाई है, ये वाली एंटिटी मेरी क्या है, स्ट्रॉन्ग एंटिटी है। स्ट्रॉन्ग एंटिटी है क्योंकि यहाँ पे मुझे एक प्राइमरी की मिल रही है, इसके पास अपना खुद का एक की एट्रीब्यूट अवेलेबल है, ये स्ट्रॉन्ग एंटिटी है। लेकिन कई बार क्या होता है, हमारे पास वीक एंटिटी भी होती है। वीक एंटिटी में क्या होता है, उसके पास कोई ऐसा एट्रीब्यूट नहीं होता है जिसकी हेल्प से हम उसे यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं डबल उसके अंदर, डबल, अ, रेक्टेंगल के अंदर, ठीक है। चलो चलते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is match the following. देखो मैचिंग से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं या फिर स्टेटमेंट बेस से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, ट्रू और फॉल्स वाले जो क्वेश्चन होते हैं या फिर नीदर इधर वाले क्वेश्चन काफी आते हैं। तो यहाँ पर लिस्ट वन में क्या है, डिलीट, ड्रॉप, सेव पॉइंट और ग्रांट। तो ये जो क्वेश्चन दिख रहा है आपको यहाँ पे, वो क्वेश्चन आपको मिल रहा है एसक्यूएल कमांड से। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, डीबीएमएस में एसक्यूएल कमांड से क्वेश्चन ना बने ऐसा तो हो नहीं सकता। तो एसक्यूएल कमांड से क्वेश्चन है और आपसे पूछा है कौन सा जो कमांड है वो किस पर्टिकुलर कैटेगरी से बिलोंग कर रहा है, एसक्यूएल कमांड्स, ठीक है। तो यहाँ पर delete, drop, save point, grant और यहाँ पर है DDL, data definition language is DDL. एक मिनट, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज में हम बोलते हैं डीडीएल। डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज की शॉर्ट फॉर्म होती है DML. DCL for data control language and TCL for data transaction control language, ठीक है, ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं कि डिलीट कमांड किसे बिलोंग करेगी। तो जो डिलीट कमांड होती है वो बिलोंग करती है हमारी डीएमएल कमांड्स को, ठीक है। डिलीट हमारी डीएमएल कमांड है। डिलीट की हेल्प से आप क्या कर सकते हो, हमारी रोज का जो डेटा है उसे क्या कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। तो यहाँ पे हम रोज के अंदर काम कर रहे हैं। अब इसके बाद हम बात करते हैं ड्रॉप की। तो ड्रॉप का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, ड्रॉप जो है वो हमारा है डीडीएल कमांड, क्योंकि ड्रॉप कमांड की हेल्प से आप पूरे टेबल के अंदर चेंज कर सकते हो, उसके स्कीमा को चेंज कर सकते हो। आप ड्रॉप टेबल, टेबल नेम लिखने के साथ क्या कर सकते हो, पूरे टेबल को ही ड्रॉप कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो जो ड्रॉप हुआ ना वो बेसिकली हमारे टेबल के स्ट्रक्चर को ही डिलीट कर रहा है। तो हमारी रोज तो डिलीट हो जाएगी, साथ साथ पूरा टेबल भी डिलीट हो जाएगा। लेकिन डिलीट से क्या होगा, डिलीट का इस्तेमाल करके आप एक रो, एक से ज्यादा रो या फिर पूरी रोज भी डिलीट कर सकते हो, लेकिन टेबल का जो स्ट्रक्चर है वो चेंज नहीं कर सकता delete command. That's why delete हमारे डेटा मैनिपुलेशन है और जो हमारे ड्रॉप है वो है डीडीएल, मतलब डेटा डेफिनेशन कमांड या फिर लैंग्वेज। अब इसके बाद हम बात करते हैं सेव पॉइंट। सेव पॉइंट जो होता है वो हमारी होती है कौन सी, save point belongs to TCL, transaction control language. जब भी हम ट्रांजैक्शंस की बात करते हैं वहां पे हमें सेव करना होता है किसी पॉइंट पे, तो हम उसे सेव पॉइंट कमांड का इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पर है ग्रांट। ग्रांट का मतलब क्या, अगर हमें परमिशन किसी यूजर को देनी है तो ग्रांट और रिवोक दो कमांड होती है डेटा कंट्रोल लैंग्वेज के अंदर। तो इस तरीके से आपको हर एक लैंग्वेज के अंदर कौन-कौन सी कमांड्स आ रही है इसका आइडिया होना चाहिए। अगर इसका आइडिया नहीं होगा तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर देती हूँ कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ताकि आपको समझने में दिक्कत ना आए। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा कौन सा, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा कि डीडीएल कमांड्स कौन सी होती है। तो देखो डीडीएल कमांड्स का मतलब ये होता है जब हम टेबल की स्ट्रक्चर की बात करते हैं, जब टेबल का स्ट्रक्चर इफेक्ट हो रहा होता है उस टाइम पर हम बात करते हैं कौन सी कमांड की, हम बात करते हैं डीडीएल कमांड की। लेकिन अगर हमें सिर्फ डेटाबेस के अंदर मॉडिफिकेशन करना है और वो जो हम मॉडिफिकेशन कर रहे हैं वो रोज के साथ कर रहे हैं, स्ट्रक्चर को नहीं छेड़ रहे हैं, तो वहां पर हम डीएमएल कमांड्स की बात करते हैं, ठीक है। तो डीएमएल कमांड्स कौन सी होती है आपको पता होना चाहिए, अगर नहीं पता इसको जरूर से रिवाइज कर लेना। इसके बाद डेटा कंट्रोल लैंग्वेज में हमारी आती है ग्रांट और रिवोक। तो ग्रांट का मतलब होता है अगर हम किसी पर्टिकुलर यूजर को कुछ प्रिविलेजेस देना चाहते हैं तो हम उसको दे सकते हैं ग्रांट करके, और रिवोक मतलब वापस उससे परमिशंस आपको बैक लेनी है तो आप ले सकते हो।
इसके अलावा ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज में आता है कमिट, रोल बैक और सेव पॉइंट। अब यहाँ पे सेव पॉइंट दिया, इसका मतलब क्या है? सेव पॉइंट का मतलब क्या होता है, मान लो कभी किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको किसी एक पॉइंट पे जाके रुकना है, आपने पूरी ट्रांजैक्शन को रोल बैक नहीं करना, सिर्फ एक पॉइंट पे जाके अगर रुकना है तो उस टाइम पर हम सेव पॉइंट का इस्तेमाल करेंगे। हालाँकि रोल बैक और कमिट भी हमारे दो कमांड्स होते हैं जो हमारी आती है ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज में। तो कमिट का मतलब ये होता है कि अगर आप सारे ट्रांजैक्शंस को सेव करना चाहते हो तो कमिट करोगे, और रोल बैक का मतलब क्या होता है कि आप अपनी ट्रांजैक्शन को अंडू करना चाहते हो और वो सेव ना हो, ठीक है, मतलब वो अंडू हो जाए जो आपने चेंजेस करे हैं वो सेव ना हो, तो कमिट करने से पहले आप रोल बैक कर सकते हो। तो इसका आपको आइडिया होना चाहिए, तभी आपको एसक्यूएल कमांड्स में कोई भी क्वेश्चन अगर आएगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं यहाँ पे एक बार एक चार्ट बना देती हूँ ताकि आपको रिवाइज करने में आसानी हो जाए। जस्ट अ मिनट। तो यहाँ पे हम बात करते हैं एसक्यूएल कमांड्स की, ताकि एक बार आप रिवाइज कर लें, बिकॉज इस एंड टाइम में आपको रिवाइज करने की बहुत ज़रूरत है। किसी भी टाइम पे DSSSB आपको नोटिफिकेशन दे सकती है कि आपका एग्जाम किस डेट पे है। तो अगर हम बात करें डीडीएल, ठीक है, डीडीएल मतलब डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। तो यहाँ पर हमारे पास क्रिएट कमांड आती है, ड्रॉप कमांड आती है, इसके अलावा ऑल्टर कमांड आती है और ट्रंकेट कमांड आती है। इसको आपको याद रखना पड़ेगा कौन सी कमांड किस कैटेगरी में आती है। क्रिएट आती है, ड्रॉप आती है, ऑल्टर आती है और ट्रंकेट आती है। इसके अलावा जो सेकंड कैटेगरी हम पढ़ रहे हैं और डीडीएल कमांड्स जो होते हैं वो चेंज करते हैं टेबल के स्ट्रक्चर को, चेंज स्ट्रक्चर ऑफ टेबल। इसके बाद हम बात करते हैं डीएमएल कमांड की। DML command stands for data manipulation language, जहां पे हमें सिर्फ डेटाबेस को मॉडिफाई करना है, उसकी रोज में चेंजेस करने हैं, स्ट्रक्चर में कोई चेंज नहीं करना। तो यहाँ पर हम बात करते हैं इंसर्ट कमांड की, इसके बाद हम बात करते हैं अपडेट कमांड की और हम बात करते हैं डिलीट कमांड की। इसके अलावा जो थर्ड कैटेगरी बनती है वो बनती है हमारी डीसीएल, डेटा कंट्रोल लैंग्वेज।
data control language. इसके अंदर हमें पढ़ने होते हैं दो important commands, that is grant, permissions को ग्रांट करवाना यूजर्स को, और हमारा होता है रिवोक, वापस लेना परमिशन किसी यूजर से। इसके अलावा जो लास्ट है वो है हमारे पास TCL, transaction control language. Transaction control language, यहाँ पे हम पढ़ते हैं कमिट, then roll back और लास्ट में सेव पॉइंट। तो कोई सी भी कमांड आ सकती है, आपको पता होना चाहिए कौन सी कमांड किस कैटेगरी में बिलोंग करती है। अब इसमें एक और रह गया, that is select command. तो सेलेक्ट कमांड जो है उसको हम कई बार या तो पढ़ते हैं डीएमएल के अंदर या फिर उसका एक अलग कैटेगरी भी किसी किसी बुक में मिलती है, and that is data query language. हालांकि वो डेटा मैनिपुलेशन कमांड में ही आएगी, डेटा क्वेरी लैंग्वेज। किसी किसी बुक्स में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको डीक्यूएल में आपको दिखाई देगी सेलेक्ट स्टेटमेंट। तो सेलेक्ट का मतलब बेसिकली क्या होता है, अगर आपको टेबल के अंदर से डेटा को फेच करना है तो इसके लिए इस्तेमाल करते हैं इसका। तो फेच डेटा फ्रॉम टेबल, ठीक है। और बहुत सारे टेबल के कलेक्शन को ही हम बोलते हैं डेटाबेस। अब यहाँ पे मैंने आपको एक आइडिया दे दिया, I hope so आपको यहाँ पे हेल्प मिली होगी। अब इन सारी कमांड्स का सिंटेक्स भी आपको पता होना चाहिए, कौन सी कमांड में क्या सिंटेक्स यूज करते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। इसका आप स्क्रीनशॉट एक बार ले लेना, आपको नोट्स बनाने में हेल्प मिलेगी, शॉर्ट नोट्स। चलते हैं आगे। नेक्स्ट is, ये हमने कर लिया है, तो यहाँ पे जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, फर्स्ट का हमने लगाया है क्यू, सेकंड का हमने लगाया है पी, थर्ड का लगाया है हमने एस और फोर्थ का लगाया हमने R. Option number first is correct. Next is which of the following statement is a part of data manipulation language in structured query language? तो बोला हुआ है एसक्यूएल के अंदर स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज के अंदर डीएमएल लैंग्वेज में कौन से पर्टिकुलर स्टेटमेंट या कमांड बिलोंग करती है। ध्यान से देखो यहाँ पे डिलीट, ऑल्टर, पेस्ट, कॉपी, ये तो होते ही नहीं है बिल्कुल, paste and copy. Alter table जो है वो हमारी कौन सी होती है, डीडीएल कमांड होती है। Alter table is DDL statement, DDL command. लेकिन डिलीट कमांड या डिलीट स्टेटमेंट जो है वो हमारी बिलोंग करती है डीएमएल से। तो अगर आपको आइडिया है, उस चार्ट का आपको आइडिया है, तो डेफिनेटली आप ऐसे क्वेश्चन में कभी गलती नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज की, जिसमें हमें टेबल का स्ट्रक्चर चेंज नहीं करना है। तो जब हमें टेबल का स्ट्रक्चर चेंज नहीं करना है, सिर्फ उसे मॉडिफाई करना है, तो उस केस में आपको कमांड्स के नाम याद होने चाहिए, ठीक है। एक चीज मैं यहाँ पे और ऐड कर देती हूँ, जो हमारी डीडीएल कमांड्स होती है, डीडीएल कमांड्स होती है ऑटो कमिटेड, मतलब जैसे आपने इन्हें परफॉर्म किया उसको आप रोल बैक नहीं कर सकते। एक बार अगर आपने ड्रॉप कर दिया तो ड्रॉप हो गया, उसे आप रिवर्स नहीं कर सकते हो। तो डीडीएल कमांड्स जो होती है वो होती है ऑटो कमिटेड, ऑटो कमिटेड। इसके अलावा जो डीएमएल कमांड होती है वो होती है, वो नॉट ऑटो कमिटेड होती है, नॉट ऑटो कमिटेड, मतलब इनको हम परमानेंटली सेव नहीं कर सकते, परमानेंटली यहाँ पे सेव नहीं होता। आप चाहो तो उसमें चेंजेस कर सकते हो, बाद में भी रोल बैक करे जा सकते हैं, परमानेंटली चेंज नहीं होता डेटाबेस के अंदर। तो इसमें इंसर्ट पढ़ते हैं, अपडेट पढ़ते हैं और डिलीट पढ़ते हैं, ठीक है। चलते हैं आगे, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Next is which of the following is not a part of data definition language in relational database management system. RDBMS की अगर हम बात करें, जहां पे हम बात करते हैं टेबल्स की, टपल्स की, रोज की, तो यहाँ बोला गया है कि कौन सा इसमें से डीडीएल लैंग्वेज का पार्ट नहीं है। तो आपको मैंने बताया था कि ऑल्टर करने से हम क्या करते हैं, टेबल के स्ट्रक्चर को चेंज करते हैं, क्रिएट से भी करते हैं, ड्रॉप से भी करते हैं, लेकिन इंसर्ट से हम स्ट्रक्चर चेंज नहीं करते, सिर्फ रोज में मॉडिफिकेशन करते हैं। तो ये जो कमांड है ये आपकी डीएमएल कमांड है, ना कि डीडीएल कमांड है। तो नॉट को ध्यान से पढ़ लेना, कई बार नॉट की वजह से आपके आंसर गलत हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, next is what is the cardinality and degree of a relation having 50 tuples and 20 attribute। अब ऐसे क्वेश्चन कई बार आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे डील करेंगे? देखो बहुत ही आसान है। क्या बोला है, हमारे पास एक टेबल है। अब रिलेशन बोलो या टेबल बोलो एक ही बात है, ठीक है। अब उस टेबल के अंदर आपको बोला है 50 टपल्स हैं और 20 क्या है, एट्रीब्यूट्स हैं। तो आपको उस टेबल की कार्डिनलिटी निकालनी है और साथ ही साथ क्या निकालनी है, उस टेबल की डिग्री निकालनी है। तो आपको पता होना चाहिए कि सबसे पॉपुलर जो डेटाबेस मॉडल है वो है आरडीबीएमएस, रिलेशनल मॉडल, ठीक है। आरडीबीएमएस के अंदर क्या होता है, हम डेटाबेस को टेबल की फॉर्मेट में रखते हैं, मतलब टेबल बोलो या फिर हम इसे बोल सकते हैं रिलेशन। और टेबल जो होता है वो collection of rows and column से मिलके बनता है, रोज एंड कॉलम्स। अब यहाँ पे आरडीबीएमएस में हम रोज को रोज ना बोल के क्या बोलते हैं, टपल्स कहते हैं। तो रोज को हम बोलते हैं टपल्स और कॉलम को हम बोलते हैं एट्रीब्यूट्स।
तो मान लेते हैं हमारे पास 50 टपल्स है, 20 एट्रीब्यूट है। एक टेबल है जिसमें 50 हमारे पास क्या है, रोज है और 20 क्या है, कॉलम है। तो हमें क्या बताना है यहाँ पे, हमें बताना है डिग्री क्या होगी उस टेबल की या फिर कार्डिनलिटी क्या होगी उस टेबल की। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ पे आप लिख लीजिए जो डिग्री होती है, डिग्री ऑफ अ टेबल बोलो या फिर रिलेशन बोलो, एक ही बात है, वो होती है आपकी नंबर ऑफ कॉलम्स के बराबर, ठीक है। और जो हमारे टेबल की कार्डिनलिटी होती है, कार्डिनलिटी ऑफ अ टेबल या फिर रिलेशन एक ही बात है, वो होती है number of rows, number of rows. तो शॉर्ट फॉर्म में आप ऐसे भी याद कर, याद कर सकते हो इसको। देखो कि अगर आपको यहाँ पे मान लेते हैं नंबर ऑफ कॉलम्स पता हो तो आप डिग्री निकाल सकते हो, अगर आपको यहाँ पे नंबर ऑफ रोज पता हो तो आप कार्डिनलिटी निकाल सकते हो। तो C D R C, column पता है तो डिग्री आ जाएगी, रोज पता है तो आपके पास क्या आ जाएगा, फिर कार्डिनलिटी आ जाएगी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, कार्डिनलिटी कितनी है यहाँ पे, नंबर ऑफ रोज कितनी है, 50 है, तो 50 कार्डिनलिटी है, और नंबर ऑफ कॉलम कितनी है, 20, 20 क्या है इसकी डिग्री है। तो जितने एट्रीब्यूट है उतनी क्या होगी हमारी डिग्री होगी, जितनी टपल्स है उतनी क्या होगा हमारे पास कार्डिनलिटी हो गया। तो I hope आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि मैंने किस तरीके से इसका आंसर बताया है। Option number A is correct. ये दोनों पॉइंट आप स्टार मार्क कर लो, ये आपको पता होना चाहिए। किसी भी टेबल में जितने भी रोज होते हैं वो उस टेबल की कार्डिनलिटी कहलाते हैं, और जितने भी कॉलम होते हैं उस टेबल में वो उस टेबल की डिग्री कहलाते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following keyword is used in Oracle या SQL to sort the result set in ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। तो एसक्यूएल कमांड से ही क्वेश्चन है ये। क्या बोला गया है कि कौन से पर्टिकुलर कीवर्ड का इस्तेमाल करके हम अपने रिजल्ट सेट को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर सकते हैं। तो आपने ज़रूर से एसक्यूएल में क्लॉजेस पढ़े होंगे, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में अगर हमें किसी भी रिजल्ट सेट को अरेंज करना है तो इसके लिए इस्तेमाल करते हैं ऑर्डर बाय क्लॉज का। तो अगर एग्जाम्पल की बात करें, मान लेते हैं हमारे पास कोई एम्प्लॉय का टेबल है, एक एम्प्लॉय का क्या है, ईएमपी, मान लेते हैं टेबल का नाम ईएमपी है। तो अगर मुझे क्या करना है, सेलेक्ट करना है, select E number comma E name from EMP table का नाम, ऑर्डर बाय Order by salary. तो मान लेते हैं एक EMP टेबल है जिसके अंदर ई नंबर, ई नेम और सैलरी तीन अलग अलग कॉलम्स हैं। हमने यहाँ पे एक कमांड लिख दी, एक क्वेरी लिख दी है। क्वेरी क्या है? सिलेक्ट करो E number, E name from the EMP, order by salary. मतलब यहाँ पे लगाओ सेमीकॉलन। इसका मतलब क्या है कि जब भी हमें ई नंबर और ई नेम मिलेंगे तो वो सैलरी के अकॉर्डिंग सॉर्ट होके आएँगे। अब मैंने ऑर्डर बाय सैलरी लिखा है, लेकिन उसके बाद ना तो लिखा हुआ है असेंडिंग ना लिखा है डिसेंडिंग। तो अगर आप असेंडिंग या डिसेंडिंग नहीं लिखते हो तो बाय डिफॉल्ट तो हमारा क्या होता है, ASC असेंडिंग ही होता है। लेकिन अगर आपको डिसेंडिंग में करना है तो आपको इसकी जगह लिखना पड़ेगा DESC, DESC। तो बाय डिफॉल्ट ऑर्डर जो है, बाय डिफॉल्ट ऑर्डर बाय जो क्लॉज है वो असेंडिंग ऑर्डर में करता है हमारी सॉर्टिंग। और अगर आप चाहो तो आप DESC भी इस्तेमाल कर सकते हो, इसका आपको आइडिया होना चाहिए। ऑर्डर बाय ASC होगा या DESC होगा, तो ये आपका बाय डिफॉल्ट है ASC, DESC आपको लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम करते हैं ऑर्डर अपने टेबल के अलग-अलग एट्रीब्यूट्स को। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is dash describes the process of deciding about putting data to different sites in distributed database system. अब देखो, अब जरूरी नहीं है कि हमारा डेटाबेस पूरा एक ही जगह बना हो। मान लेते हैं कि हमारा डेटाबेस अलग-अलग जगह बना हुआ है, तो हमने क्या कर रखा है, कुछ डेटाबेस हमारे पास एक साइट पे है, कुछ अलग पे है, कुछ तीसरे पे है। तो वहां पर जो पूरा डेटाबेस है वो अलग-अलग जगह से मिलके बन रहा है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डेटा एलोकेशन। ठीक है, क्या बोलते हैं? डेटा एलोकेशन। मतलब ये एक वो प्रोसेस है जो बताता है कि हमारे जो अलग-अलग डिस्ट्रीब्यूटेड साइट्स हैं वो कैसे डेटा को पुट करने वाले डेटाबेस के अंदर। तो यहाँ पे option number A is absolutely correct, data allocation is the right answer. नाम से क्लियर है, डेटा माइनिंग तो हो ही नहीं सकता, डेटा शेयरिंग भी नहीं है, डेटा स्टोरिंग भी नहीं है, data allocation is the right term. आगे बढ़ते हैं। How many rule does doctor E F Codd provides which qualify a database as a RDBMS? तो किसी डेटाबेस को अगर RDBMS बनाना है तो उसके लिए EF Codd, doctor EF Codd ने कुछ सर्टेन रूल्स दिए थे और वो रूल्स टोटल कितने थे? 12 रूल्स थे। ठीक है, 12 रूल्स थे टोटल जिनको दिया था EF Codd ने। अब वो रूल्स कौन से थे इसके बारे में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपको एक करेक्ट नंबर पता होना चाहिए कि RDBMS बनने के लिए डेटाबेस को कौन-कौन से रूल्स को क्वालिफाई करना पड़ता है। तो option number A is absolutely correct. अब किसी किसी बुक में कई बार जैसे जो ई एफ के कोड के रूल्स थे वो जीरो से लेके ट्वेल्व तक है, तो कई बार किसी किसी बुक में इसको थर्टीन भी मान लेते हैं, लेकिन मोस्टली बुक में इसको ट्वेल्व ही माना गया है, तो आप भी ट्वेल्व ही मान के चलिएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Which of the following is an aggregate operator in structured query language. तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो आ गया है एग्रीगेट ऑपरेटर से। तो आपको एग्रीगेट ऑपरेटर्स का भी आइडिया होना चाहिए, कौन-कौन से हमारे एग्रीगेट ऑपरेटर्स होते हैं। जैसे कि हमारे पास होता है सम, सम निकालना, या फिर मैक्स निकालना, मिन निकालना, एवरेज निकालना, ये सब क्या है हमारे एग्रीगेट फंक्शन है। इसमें हमारा काउंट भी हमारा एग्रीगेट फंक्शन होता है। काउंट और काउंट स्टार दोनों में क्या फर्क है ये भी पूछा जाता है। तो यहाँ बोला गया इनमें से कौन सा एग्रीगेट ऑपरेटर है, तो काउंट है, माइनस नहीं है, यूनियन नहीं है, इंटरसेक्शन भी नहीं है। ये सारे एग्जाम्पल है एग्रीगेट ऑपरेटर्स के। तो इसका मतलब यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए ठीक है। अब काउंट और काउंट स्टार में क्या है इसका हम एक बार देख लेते हैं। देखो अगर मान लो हमारे पास कोई ईएमपी ही टेबल है, हमने लिखा हुआ है सेलेक्ट काउंट फ्रॉम ईएमपी, एक क्वेरी ये है और एक क्वेरी है select count star from EMP. तो दोनों क्वेरी में फर्क क्या है? अगर तो यहाँ पे फर्स्ट वाली क्वेरी में क्या होगा, सेलेक्ट काउंट फ्रॉम ईएमपी, यहाँ पे आपके टेबल में जितनी भी डुप्लीकेट रोज है या फिर जितनी भी नल वैल्यू वाली रोज है उन्हें काउंट नहीं करा जाएगा। तो does not count duplicates and null values. और अगर हम बात करें काउंट स्टार की, तो यहाँ पे डुप्लीकेट्स को भी काउंट करता है ये और नल वैल्यू को भी काउंट करता है। तो डुप्लीकेट्स भी काउंट होंगे एंड नल वैल्यूज भी काउंट होगी। तो ये फर्क है इन दोनों एग्रीगेट ऑपरेटर्स के अंदर। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। Which of the following is not an approach of database design in database management system. इनमें से कौन सी अप्रोच नहीं है? देखो टॉप डाउन अप्रोच होती है, बॉटम अप अप्रोच भी होती है, इनसाइड आउट भी अप्रोच होती है, लेकिन अप डाउन कोई अप्रोच नहीं है, अप डाउन अप्रोच कोई भी फॉलो नहीं करता। अब कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि जर्नलाइजेशन और स्पेशलाइजेशन में टॉप डाउन अप्रोच किसकी होती है और बॉटम अप अप्रोच किसकी होती है। तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ क्वेश्चन क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जर्नलाइजेशन एंड स्पेशलाइजेशन, इन दोनों में कौन सी टॉप डाउन अप्रोच को फॉलो करता है और कौन सा बॉटम अप अप्रोच को फॉलो करता है। I am I will definitely wait for your answers. आप डेफिनेटली कमेंट में इसका आंसर करिएगा बिकॉज ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। काफी बार मैंने देखा है कि यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आता है, पूछते हैं कि क्या डिफरेंस होता है जनरलाइजेशन में और स्पेशलाइजेशन में, तो आपको इसका आइडिया प्रॉपर तरीके से होना चाहिए। तो अगर आप इसका आंसर करेंगे डेफिनेटली आपको आगे हेल्प मिलेगी। ठीक है, टॉप डाउन अप्रोच किसकी होती है और बॉटम अप अप्रोच किसकी होती है, इसका आइडिया होना चाहिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is dash is known as the acquisition, storage, organisation, retrieval, display and dissemination of information. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, टर्म पढ़ के ही आपको आंसर मिल रहा है। टर्म्स हमारे पास है data management, data structure, programming management या इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग। देखो क्या बोला गया है कि पहले डेटा को हम करते हैं कलेक्ट, फिर स्टोर करते हैं, फिर ऑर्गेनाइज करते हैं, रिट्रीव करते हैं, डिस्प्ले करते हैं और डिसेमिनेशन करते हैं। तो इसे हम क्या बोलेंगे, ये बेसिकली एक प्रोसेस है जिसे हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग। किसी भी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने में ये सर्टेन स्टेप्स लगने वाले होते हैं। तो option number D is absolutely correct. Next बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is which of the following symbol represent one to one cardinality relationship in entity relationship diagram. तो ई आर डायग्राम के अंदर कार्डिनैलिटी पर बेस्ड क्वेश्चन है। अच्छा क्वेश्चन देखते हैं क्या है यहाँ पे। तो कार्डिनैलिटी का मतलब बेसिकली होता है कि कितनी नंबर ऑफ एंटिटीज किसी एक पर्टिकुलर एंटिटी सेट की एसोसिएटेड है किसी दूसरी एंटिटी सेट के एंटिटीज के साथ एक रिलेशनशिप के अंदर, इसे ही हम बोलते हैं कार्डिनैलिटी। अब जो कार्डिनैलिटी है उसका जो रेशियो है वो चार तरीके से बन सकता है, one to one, one to many, many to one या मैनी टू मैनी। तो पहले हम बात करते हैं वन टू वन का मतलब क्या है। तो वन टू वन जैसे मान लेते हैं हमारे पास, अगर मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट में बता दूं, वन टू वन कार्डिनैलिटी का मतलब क्या है, जैसे मान लेते हैं हमारे पास एक सेट ये है, एक सेट ये है, इसको सेट ए बोलते हैं, इसको सेट बी बोलते हैं। तो ये एक एंटिटी सेट ए है, ये हमारा एक एंटिटी सेट क्या है, बी है। तो अगर हम बात कर रहे हैं वन टू वन की, तो इसका मतलब क्या है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो एक एक एंटिटी है, जैसे मान लेते हैं ये एंटिटी है, तो one entity can be associated with at most one entity of the entity set B. तो एक एक के साथ ही एसोसिएट यहाँ पे होने वाली है, इसे बोलते हैं वन टू वन। जैसे मान लेते हैं हमारे पास ये ए मान लेते हैं मैनेजर को रिप्रेजेंट कर रहा है और बी मान लेते हैं डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो एक डिपार्टमेंट में एक ही मैनेजर हो सकता है। तो ये जो कंडीशन है ये हमारे वन टू वन कार्डिनलिटी को शो कर रहा है। अब ईआर डायग्राम के अंदर किस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं वन टू वन को शो करने के लिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको समझना पड़ेगा कि वन टू वन को दिखाने के लिए किस सिंबल का इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरीके से जो एरो होती है वो हम यूज करते हैं वन टू वन को दिखाने के लिए, ठीक है। इसके अलावा जो अगली बनता है हमारे पास कार्डिनलिटी रेशियो, वो बनता है one to many. One to many मतलब पहली वाली एंटिटी सेट के अंदर हर एक सिंगल सिंगल एंटिटी बहुत सारे एंटिटीज के साथ एसोसिएशन कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं वन टू मैनी के अंदर एग्जांपल कर लेंगे, एक हमने ले लिया ये वाला, एक हमने ले लिया ये वाला। अगेन सेम एग्जांपल लेते हैं, मैनेजर से लेते हैं। मैनेजर मान लो ये है और ये एम्प्लॉय है, ठीक है। अब यहाँ पे हम एंटिटीज बना लेते हैं इस तरीके से। अब देखो, आपको पता है कि एक मैनेजर जो है वो मल्टीपल एम्प्लॉइज को असिस्ट कर सकता है। ऐसी एक मैनेजर जो है वो मल्टीपल एम्प्लॉइज को असिस्ट कर सकता है। तो यहाँ पे वन टू मैनी आ रहा है, एक है लेकिन वो मैनी के साथ क्या है, एसोसिएटेड है। इसका मतलब क्या है, एंटिटी सेट जो हमारा ए है, ए, उसके अंदर जो एंटिटीज है वो एक या एक से ज्यादा एंटिटीज जो कि एंटिटी सेट बी की है उसके साथ एसोसिएटेड है, इसे हम बोलते हैं वन टू मैनी कार्डिनलिटी, ठीक है। इसके अलावा दो और होते हैं, जैसे कि first is many to one, many to one. इसका एग्जाम्पल देखो क्या है, जैसे मान लेते हैं एक हमारे पास सेट ये है, एक सेट हमारे पास ये है, ए और बी इनके नाम है। एग्जाम्पल के लिए मैं मान लेती हूँ कि ए हम ले लेते हैं, लेट सपोज हम ले लेते हैं स्टूडेंट और बी हम ले लेते हैं यहाँ पर टीचर। तो आपको पता है कि मैनी जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक ही टीचर होती है, है ना। तो इस तरीके से मैनी टू वन, तो एंटिटी सेट ए में तो मैनी एंटिटीज है जो कि वन एंटिटी के साथ एसोसिएटेड है एंटिटी सेट बी के अंदर, इसे बोलते हैं मैनी टू वन। और लास्ट जो हमारे पास रह गया वो है many to many, many to many. तो मैनी टू मैनी के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर एक या एक से ज्यादा एंटिटीज एंटिटी सेट ए की एक या एक से ज्यादा एंटिटी एंटिटी सेट बी के साथ अपना जो एसोसिएशन है वो बना सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लेते हैं हम यहाँ पे कि ए यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहा है एम्प्लॉय को और यहाँ पे बी रिप्रेजेंट कर रहा है प्रोजेक्ट्स को, ठीक है। तो एक एम्प्लॉय मल्टीपल प्रोजेक्ट को कर सकता है और मल्टीपल प्रोजेक्ट्स के अंदर सेम एम्प्लॉय भी काम कर सकता है, है ना। एक ही प्रोजेक्ट के अंदर मल्टीपल एम्प्लॉय काम कर सकते हैं और एक ही एम्प्लॉय मल्टीपल प्रोजेक्ट में भी काम कर सकता है। इसका मतलब कि यहाँ पर मैनी टू मैनी का जो रिलेशन है वो बन रहा है। अब यहाँ पे तो हमने समझ लिया कार्डिनलिटीज को, लेकिन जो हमारे सिंबल्स होते हैं ईआर डायग्राम में वो कौन से होते हैं? तो सी वाला सिंबल जो है वो हमारा है वन टू वन का, ठीक है। किसका है ये? One to one, one to one. जो फर्स्ट सिंबल है वो हमारा है मैनी टू मैनी का। जो हमारे पास सेकंड सिंबल है वो हमारे पास है वन टू मैनी का, और जो लास्ट है वो हमारे पास क्या है, वो हमारे पास बनता है, ये एक्चुअली दोनों सिंबल्स हमारे ऑलमोस्ट सेम ही है, तो ये हमारा वन टू मैनी का ही माना जाएगा, ठीक है। तो सेम ही एक तरीके से, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी ही करेक्ट है, बाकी ऑप्शन सही नहीं है। बढ़ते हैं आगे, बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। Next is which of the following Oracle SQL statement is not correct. तो यहाँ पे क्वेरी से क्वेश्चन है, एसक्यूएल क्वेरी बोला गया है कौन से स्टेटमेंट ठीक नहीं है। सेलेक्ट स्टार फ्रॉम कस्टमर, ये टेबल नेम हो गया। Order by country ASC comma DESC customer name, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पर हमें जो एएससी और डीएससी लगाना होता है वो हमें एंड में लगाना होता है, यहाँ पे स्टार्टिंग में लगा दिया गया है, ये गलत है। पहले एट्रीब्यूट का नाम आएगा और फिर एएससी आएगा, ऐसे ही पहले कस्टमर का नाम आएगा फिर डीएससी आना चाहिए। जैसे यहाँ दिया हुआ है select star from the customer order by country, आपको कंट्री एट्रीब्यूट के बेस पे ऑर्डर करना है असेंडिंग ऑर्डर में, और कस्टमर नेम के बेसिस पे ऑर्डरिंग करनी है डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो डीएससी बाद में आएगा, एएससी बाद में आएगा, एट्रीब्यूट के नाम के बाद। तो ये बिल्कुल ठीक है ये वाला। Third is select star from customer order by country DESC, ये भी ठीक है कि यहाँ पर हमें कस्टमर टेबल में से सारे रिकॉर्ड्स निकालने हैं, लेकिन कंट्री के बेसिस पे डिसेंडिंग ऑर्डर में वो आने चाहिए, ये भी ठीक है। लास्ट भी ठीक है, select star from customer order by country. अब यहाँ, यहाँ पे मैंने एएससी नहीं लिखा, ना ही हमने डीएससी लिखा, तो बाय डिफॉल्ट क्या होगा, बाय डिफॉल्ट हमारे पास क्या हो जाएगा, एएससी ही हो जाएगा, असेंडिंग ही बाय डिफॉल्ट होता है। एएससी आपको लिखने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। It means बाकी तीनों ऑप्शन सही है, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन में मिस्टेक है। Option number one is absolutely incorrect, और आपसे यही यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया था नॉट करेक्ट कौन सा ऑप्शन है।
तो आई होप आपको आज की क्लास के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। आगे आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम और भी डीबीएमएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे और जल्दी से जल्दी से खत्म करके नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे। तो जो भी आपको नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने का मन कर रहा हो आप उसे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं। या तो मैं स्टार्ट करूंगी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पर बेस्ड क्वेश्चन, या फिर हम कंप्यूटर आर्किटेक्चर को भी स्टार्ट कर सकते हैं। जो भी आप बोलोगे उस अकॉर्डिंग हम स्टार्ट करेंगे। हालांकि कंप्यूटर आर्किटेक्चर से कम थोड़े क्वेश्चन आते हैं, लेकिन डीई से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। मतलब इलेक्ट्रॉनिक्स का जो पार्ट है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है as compare to COA. COA में क्वेश्चन थोड़े से कम आते हैं, लेकिन जो आते हैं उनका भी हमें आइडिया होना चाहिए। तो आई होप सो आपको आज की क्लास पसंद आई। अगर क्लास अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करें PlusMinus चैनल को और साथ ही साथ इसे अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि सबको नॉलेज मिल सके और सब लोग जितने भी यहाँ पर इस वीडियो को देखने वाले हैं वो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन के अंदर अपने आंसर को पोस्ट करिएगा। I will be waiting for your answers. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।